हाई कैस वेलकम बैक टू मैं चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं वेस्टेविल मसाला पुलाओ इस टेस्टी पुलाओ के बनाने का तरीका काफी सिंपल है और यह काफी असानी सा बहुत जटपड बन जाता है सबसे पहले हम लेक बड़ा बरतन लेंगे उसमें गी डालेंगे और उसे गरम करेंगे जब हमारा गी गरम हो जाएगा तो उसमें हम जीरा डाल देंगे और इंतजार करेंगे कि जीरा स्प्लटर करें जब आप देखोगे कि जीरा हमारा चटक ने लगा तो इसमें हम लोग डालचीनी डाल देंगे फिर हम इसमें ग्रीन कार्डेमम डालेंग इसके तुरन बाद हम एक कप प्याज जालेंगे Now, give it a quick stir आप जैसा कि देखरो कि ये low flame पे हमारा प्याज भुन रहा है तो इसे हलका golden brown होने तक अच्छे से भुने आप जैसा देखरो कि हमारा प्याज अब golden brown हो रहा है जैसा कि आप देखरो कि हमारा प्याज golden brown हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे अपना ginger garlic paste और ginger garlic paste डालेंगे गवार इसे थोड़े देर हम भूनेंगे ताकि इसकी जो powerful smell होती ginger garlic की वो निकल जाए, हलकी हो जाए अब हम इसमें add करेंगे हमारी कुछ green chili slitted and give it a quick stir after 10 to 20 seconds अब हम यहाँ पर add करेंगे हमारी सूखे मासाल जैसे कि हल्दी फिर उसके बाद हम add करेंगे लाल मिर्च पाउडर फिर उसके तुरंद बाद हम add करेंगे अपना धनिया पाउडर इसके बाद अब हम अपने सारे मसालों को अच्छे से भूनेंगे ताकि मसाले का कच्छापन निकल जाए और इसकी फ्लेवर खुलके और खिलके है मसालों को अच्छी तरद भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप टो मैटोस mix it और stir it properly ताकि अच्छे से मसाले के साथ mix हो जाए इसमें हम नमक add करेंगे नमक हमेसे अपने स्वादन सार होना चाहिए फिर शुगर add करेंगे ताकि इसका सारा टेस्ट प्रॉपरली बैलन्स हो जाए इन सब चीजों को add करने के बाद हम इसे अच्छे से कुछ देर के लिए पकाएंगे फिर इन सब चीजों को भूनने के बाद जब हमारा टामाटा थोड़ा गल जाए फिर इसमें हम add करेंगे अपना कैपसिकम यानि के सिम्ला मिर्च शिम्ला मिर्च को डालने के बाद हम डालेंगे इसमें अपना एक कप कैरेट जो की फाइन जूलियन्स कर्ट में अच्छा से भून चुकी है तब इसमें हम add करेंगे थोड़ा सा पानी फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ करेंगे फिर इसमें थोड़ा स्टर करेंगे ताकि सारे मसाले अच्छा से असारी सबजें अच्छा से मिक्स हो जाएं इसके बाद अब इसमें हम थोड़ा निमू करस डालेंगे lemon juice फिर हम इसमें add करेंगे धनिया के पत्ते यानि की coriander leaves थोड़े से उसके बाद हम इसमें add करेंगे पुदीने के पत्ते means mint leaf अब इसे थोड़ा हलके हाथ से चला देंगे ताकि अच्छे से सब चीज mix हो जाए जासा कि आप देखेंगे पानी हमारा पूरा बॉयल हो गया है इसके बाद हम आप add करेंगे अपने चावल चावल को डालने के बाद इसे अच्छे से हम मिला देंगे ताकि चावल और सारे vegetables and मसाले सब अच्छे से एक दूसरे के साथ mix हो जाए इसके बाद add करेंगे हम थोड़ा सा घरब मसाला सभी चीज़ को मिलाने के बाद हम इस पॉट को एक धककन से धक देंगे और इसे बंद कर देंगे और इसे 20 तो 25 मिनिट्स लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे जैसा कि आप देख रहे हमारा चावल कुछ इस तरह से खिला खिला निकला है अब इसके बाद हम इसमें add करेंगे एक चमश केवरा वाटर अगेन हम इसे थोड़ी देर के लिए धक के छोड़ देंगे जास फॉर फ्यू मिनिट्स और फिर जब इसका धकन हटाएंगे तो लुक अट राइस अब पुलाओ यह काफी खिले खिले बने हैं और काफी अच्छे लग रहें देखने में और इसकी जो केवरे के स्मेल है उससे हमारे पुलाओ में काफी अच्छी खुश्बू भी आ गई है चली दोस्तों इसके इंप्लेटिंग करते हैं और इसे गरम गरम ही सर्फ करते हैं जैसे कि आप देख रहे हो यह हमारा वेजटेबल मसाला पुलाओ एक दम तयार है जैसे कि अच्छी खुलाओ में पुलाओ करते हैं